Lawley Road by R.K. Narayan. In Lawley Road by R.K. Narayan we have the theme of independence, corruption, power, loyalty and identity. Narayan द्वारा Lawley Road में हमारे पास स्वतंत्रता, भ्रष्टाचार, शक्ति, वफादारी और पहचान का विषय है। उनके मालगुडी डेज संग्रह से कहानी को पहले व्यक्ति में टॉकेटिव मन द्वारा सुनाया जाता है और कहानी पढ़ने के बाद पाठक को पता चलता है कि नारायण स्वतंत्रता की थीम और स्वतंत्रता के साथ आने वाली कठिनाइयों का पता लगा सकते हैं। मालगुडी की नगरपालिका ने हालांकि मालगुडी पर अपनी खुद की मुहर लगाने की कोशिश में ब्रिटिश कठिनाइयों से अपनी स्वतंत्रता जीत ली है। न केवल कुछ सड़कों पर समान नाम है जो अव्यावहारिक है, बल्कि परिषद के कुछ सदस्यों और अध्यक्ष की ईमानदारी सवालों के घेरे में है। यह महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि नारायण यह सुझाव दे सकते हैं कि जब किसी देश को दूसरे देश से अपनी स्वतंत्रता मिलती है तो जरूरी नहीं कि वह सुचारू रूप से या उचित रूप से चले। अगर मालगुडी में आज़ादी मिलने पर कुछ चीजें होती हैं तो यह हास्यास्पद है, विशेष रूप से जब यह सर लॉली की प्रतिमा की बात आती है। टॉकेटिव मन प्रतिमा को अपने घर ले आता है, फिर भी स्टैचू मैन के घर से बाहर निकलता है। यह बहुत बड़ा है। यह वह बिंदु हो सकता है जिसे नारायण बनाने का प्रयास कर रहे हैं। वह सुझाव दे सकता है कि चूंकि लॉली खुद मालगुडी, अच्छे के लिए, में एक बड़ी उपस्थिति थी, इसलिए किसी के लिए भी वास्तव में उसे विस्थापित करना मुश्किल होने वाला है। हालांकि यह सच है कि उन्हें अपने पद से हटा दिया गया है, फिर भी अभी भी टॉकेटिव मन के घर में उनकी भारी उपस्थिति है, जो कई मायनों में स्वतंत्रता से पहले भारत में ब्रिटिश उपस्थिति को दर्शाता है। नारायण भ्रष्टाचार के विषय को भी तलाश रहे होंगे। काउंसिल के अध्यक्ष ने अपने स्वयं के पैसे से टॉकेटिव मन के घर में फिर से चुनाव का सामना करने के बजाय, ताकि वह लॉली की मूर्ति को पुनर्खरीद कर सकें। यह महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि नारायण सुझाव दे सकते हैं कि अध्यक्ष पद पर बने रहने के लिए अपनी शक्ति का दुरुपयोग कर रहे हैं। हालांकि मालगुडी की नगर पालिका मूर्ति को टॉकेटिव मन से वापस खरीदने का जोखिम नहीं उठा सकती है। अध्यक्ष और उनकी परिषद के पास कम से कम एक आकस्मिक योजना होनी चाहिए, जिसमें सार्वजनिक परियोजनाओं के लिए इस्तेमाल की जा रही व्यक्तिगत मुद्राएं शामिल न हों। हालांकि यह भी संभव है कि नारायण सुझाव दे रहे हों कि मालगुडी की ब्रिटेन से आज़ादी के समय सार्वजनिक मामलों से निपटने के लिए निजी कोष का उपयोग करने के लिए कोई भी मौन परिषद और एकमात्र विकल्प उपलब्ध नहीं था। पाठक को यह भी संदेह है कि सभापति लंबे समय तक जेब से बाहर नहीं होंगे, उन्हें मालगुडी में समृद्धि लौटना चाहिए। यदि कुछ भी संभव है कि अध्यक्ष मालगुडी में निवेश किए गए धन की वापसी के लिए कतार में सबसे आगे होगा। एकमात्र निष्ठा जो अध्यक्ष के पास हो सकती है वह स्वयं के लिए है, न कि आम जनता के लिए जो मालगुडी में रह रहे हैं।
यह आगे चलकर भ्रष्टाचार के एक तत्व का सुझाव देगा जब यह अध्यक्ष की राजनीतिक गतिविधियों के लिए आता है। यह भी दिलचस्प है कि अध्यक्ष केवल कानून की मूर्ति के बारे में अपने मन को बदलता है जब एक राष्ट्रीय आक्रोश होता है। और यह स्पष्ट हो जाता है कि टॉकेटिव मन ने गलत लॉली की मूर्ति को गलती से खींच लिया है। यह महत्वपूर्ण हो सकता है क्योंकि यह संभव है कि नारायण लॉली की मूर्ति के रास्ते पहचान के विषय की खोज कर रहे हों। यह भी संभव है कि नारायण इस बात पर प्रकाश डाल रहे हों कि भारत आने वाला हर ब्रिटिश व्यक्ति भारत में रहने वालों के साथ अन्याय नहीं करता था। लॉली की प्रतिमा को मूल रूप से मालगुडी में उन लोगों द्वारा स्थापित किया गया था जो लॉली के आभारी थे। यह एक धर्मस्थल नहीं है कि लॉली ने खुद मालगुडी के लोगों पर निर्माण और थोपने का फैसला किया। लॉली वास्तव में कितने सम्मानित हैं, इस तथ्य से ध्यान देने योग्य है कि इतने सारे प्रदर्शनकारी टॉकेटिव मन के घर के बाहर विरोध कर रहे हैं। यह भी दिलचस्प है कि पूरे एडवेंचर से आर्थिक रूप से मुनाफा कमाने वाला एकमात्र लॉली की प्रतिमा है, जो कि टॉकेटिव मन है। यह भी विडंबना हो सकती है कि जिस गली में अब प्रतिमा होगी उसे Lawley Road कहा जाएगा। यह अध्यक्ष और परिषद की मूल योजनाओं के विपरीत है, जिन्होंने भारत से लोगों के नाम का उपयोग करने के लिए सभी सड़कों का नाम बदलने का फैसला किया था। यदि कुछ भी अध्यक्ष ने दिखाया है कि वह अपनी नौकरी में अक्षम है। प्रत्येक संकट को घुटने के झटके से प्रतिक्रिया देना और सत्ता में बने रहने के लिए अपने स्वयं के धन का उपयोग करना, जो पाठक को आश्चर्यचकित करता है कि वास्तव में ब्रिटेन से मालगुडी में रहने वालों को क्या स्वतंत्रता है। अपने स्वयं के निर्णय लेने में सक्षम होने के बजाय वे अभी भी राष्ट्रीय आवाज के प्रति जवाबदेह हैं। और यह केवल इस आवाज के कारण है कि सभापति को अपनी नौकरी खोने के डर से निर्णय लिया गया कि लॉली की प्रतिमा को फिर से खड़ा किया जाना चाहिए और वह सड़क जहां वह खड़ा है नाम बदल दिया जाए, जो कई मायनों में भारत और मालगुडी पर कब्जे के दौरान अंग्रेजों की गतिविधियों को दर्शाता है। मालगुडी शायद उतनी स्वतंत्र नहीं है जितनी यह सोचना पसंद करती है। सारांश का अंत। धन्यवाद।